हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विकास और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप भी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो का जो बैकग्राउंड है उसको हटाकर, उसमें कोई भी बैकग्राउंड लगा हुआ है उसको हटाकर आप उसे रेड, ग्रीन, blue या कुछ और करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। इसके लिए सिंपल तरीका है। सबसे पहले आपको अपना जो फ़ोटो है वो गैलरी में सेव कर लेना है। तो ये रहा हमारा फ़ोटो। तो पहले हम इसे पासपोर्ट साइज़ में कर लेते हैं, फिर इसका हम बैकग्राउंड हटाकर इसको blue कलर में करेंगे। तो यहाँ पे हम इसे क्रॉप कर लेते हैं। यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन है, गैलरी में क्रॉप का ऑप्शन भी होता है, तो आप इसे पहले पासपोर्ट साइज़ का कर लीजिए। तो हमने इतना कर लिया है इसको, और राइट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, सेव ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। हमारा जो photo है वो पासपोर्ट साइज़ का बन चुका है। अब हमें इसका जो बैकग्राउंड है वो हटाना है और हमें साथ ही में इसका जो कलर है वो blue करना है। तो इसके लिए आपको एक वेबसाइट ओपन करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे जाइए आप गूगल क्रोम ब्राउज़र में, या डायरेक्ट आप गूगल ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पे हम गूगल ओपन कर लेते हैं डायरेक्ट। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है ऊपर की तरफ रिमूव बीजी। आप इसे ध्यान से देख लीजिए, बेहद ही अच्छी वेबसाइट है ये। और आपको इस पर राइट क्लिक कर देना है, यानी इसको सर्च कर लेना है। ये वेबसाइट थोड़ा सा लोड होने में टाइम लगती है और यहाँ पे आपके पास लगभग ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा अपलोड इमेज, नीचे करके या ऊपर करके देख लीजिए। अपलोड इमेज पे टच करिए और अपना जो पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो है वो ले लीजिए। तो यहाँ पे हमारा जो फ़ोटो है वो ये वाला है। हम इस पे टच करते हैं और डन ऑप्शन पे टच कर देते हैं। आपका जो Photo Ka Background है वो हट जाएगा। आप देख सकते हैं Photo Ka Background हट गया है। अब बारी आती है इस पे हमें blue बैकग्राउंड लगाना है। आप red भी लगा सकते हो या कोई और भी लगा सकते हो। इसके लिए आपको एडिट ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहीं आपको एडिट मिल जाएगा, इस पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे नीचे की तरफ, तो थोड़ा सा आपको वेट करना है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपकी फ़ोटो दिखा देगा कि अभी आपकी फ़ोटो कैसी लग रही है। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे कि ये बैकग्राउंड या ये बैकग्राउंड, कुछ ऐसा बैकग्राउंड भी यहाँ पे दे रखा है जहाँ पे पीछे की तरफ स्काई है। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं ये वाला बैकग्राउंड, आप देख सकते हैं। पर यहाँ पे हमें कलर लगाना है, तो कलर के लिए नीचे आना है। यहाँ पे आपको मिलेगा कलर, इस पर क्लिक करें। यहाँ पे कलर सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे कलर के लिए ऑप्शन दे रखे हैं, तो blue पे आते हैं हम और blue सिलेक्ट कर लेते हैं ये वाला। ओके करते हैं और आप देख सकते हैं बैकग्राउंड में blue हो गया है। आप red भी कर सकते हैं, तो यहाँ पे हम red में आते हैं और इसको red सेट कर लेते हैं। ओके करते हैं, आप देख सकते हैं ये हो गया है। तो वापस हम इसको वही कर देते हैं जो हमने पहले करा था।
ये हो चुका है, ऐसे कर लीजिए, जितना अच्छा आपको लगाना है या करना है कर लीजिए। इस वाले ऑप्शन पे टच करना है आपको, डाउनलोड इमेज कर लेना है, यानी इसको अपनी गैलरी में सेव कर लेना है। फिर आपको इसे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपका जो photo है वो आपके सामने आ जाएगा। आप देख सकते हैं कि हमारा photo उसका जो बैकग्राउंड है वो हट चुका है और साथ ही में उसमें blue बैकग्राउंड लग चुका है। ऐसे आपको इसे इस्तेमाल करना है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।